करोना के बढ़ते माम ले डराने वाले हैं एक्सपर्स अंदाजा लगा रहे हैं कि कुछ दिनों में पीक पर जाने के बाद करोना के मामलों में कमी देखी जा सकती है इस पीच IIT वग्यानिक की एक टीम ने आने वाले दिनों में कुरोना के जो संभावित मामले बताये हैं वो चिंता बढ़ाने वाले हैं IIT वग्यानिकों ने अपने गड़ी तक ग्यर मॉडल के अधार पर बताया है कि 14-18 माई के बीच कुरोना के बीच मरीजों की संक्या 38-48 लाग तक पहुँच सकती हैं वहीं 4-8 माई तक के बीच हर दिन संक्रमण के मामले 4.4 लाग तक पहुच सकती हैं आपको बतादे कि फिलहाल हर दिन कुरोना के 3.52 लाग से ज़्यादा के मामले सामने आननी हैं कायनपुर और हैदराबाद में इंडियन इंस्टिट्यूट ओफ टेखनोलोजी के वग्यानिकों ने या अनुमान लगाने के लिए सूत्रा, सेस्पटेबल, अंडिटेक्टिट, टेस्टेट, पॉजिटिव एंड रिमोव अप्रोच नाम के मॉडल का इस्थमाल किया वग्यानिकों नाशंका जताई है कि माई के मधी तक कुरोना के मामले 10 लाग से उपर तक जा सकते हैं इस नए प्रोजेक्ट में मामलों की समय सीमा और संख्या में सोधार किया गया है पिछले हफ़ते सोध करताओं ने अनुमान लगाया था कि 11-15 माई के बीच ये महामारी अपने पीक पर जाएगी और कुल अक्टिव केस 33-35 लाग तक आ सकती है इसके बाद माई के अंच तक मामलों में तेजी से गिरावट आ सकती है इस माईने के सुरवात में मौडल के अधार पर वग्यानी को द्वारा बताया गया कि संभावित आकड़ा गलत साबित हुआ था वग्यानी को ने बताया था कि 15 अपरेल तक देश में कुरोना के अक्टिव मामले पीक पर जा सकती है जो सही नहीं निकला IIT कानपुर में कम्प्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग में भाग के प्रफेशर मरिंदर अगरवाल में पीटियाई को बताया कि इस बार मैंने पूर्वान उमान आकड़े निकालने के लिए नियोंतम और अधिकतम गणना भी की है मुझे पूरा विश्वास है कि वास्तविक आकड़े इन नियोंतम और अधिकतम गणना के बीच में ही होंगे आने वाले दिनों में कुरोना के संभावित मामलों को लेकर प्रोफेसर अगरवाल ने ट्विटर पर भी कई पोस्ट किये थे उन्होंने लिखा था कि पीक समय एक्टिव केस के लिए 14-18 माई और नए संक्रमड के लिए 4-8 माई पीक मामले सामने आएंगे 38-47 लाग एक्टिव केस और नए संक्रमड के 3-4 से 4-4 लाग मामले सामने आएंगे उन्होंने या भी कहा कि या इस पस्ट नहीं कहा जा सकता कि अंतिमांकरे क्या होंगे समय के साथ मॉडल के बदलते अनुमानों के बारे में बताते हुगे प्रोफेसर अग्रवाल ने कहा कि इसका मुखे कारण या है कि भायर के मौजोदा पैरामीटर में लगातार धीमी गती से बदलाव हो रहा है जिसकी बजह से सही अनुमान लगाना मुश्किल हो जाता है वग्यानिकों की ये नई स्टैडिय अभी कही प्रकाशिक नहीं हुई है वग्यानिकों का कहना है कि इस नए सूत्र मॉडल में कोई विशुशुताय नहीं है असिम्टोमाटिक मरिजो का कॉन्टाक्ट प्रेनिंग और अन्रपोटो कॉल के जर्ये भी पता लगा जा सकता है आयाईटी कानपुर के वग्यानिकों ने सूत्र मॉडल के लिए तीन माप तंडो का स्तमाल किया है पहले परामीटर में ये मापा गया कि कोई संक्रमित व्यक्ति एक दिन में कितनी लोगों को संक्रमित करता है दूसरे में ये जैना गया कि इस महामारी की चफेट मियाबादी के कितनी लोग आ चुके हैं और तिस ने पैरामीटर में पता लगाने वाले और गुप्त मामलों का अनुपात निकाला गया वियो रिपोर्ट आईपेन